हेलो फेंस केज़े आप लोग आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि एकुरियम आप किस हाइट पर रखेंगे तो एकुरियम अच्छा दिखेगा और एकुरियम लेने से पहले आपको कुछ-कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा तो वीडियो को सुरू करते है एकुरियम को आप घर, दुकान, आफिस, सब जगा रख सकते हैं लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि एकुरियम जहाँ पे रख रहे हैं वहाँ पर सूरज की किरन नहीं पढ़नी चाहिए मतलब सूरज की किरन एकुरियम के कांच पे लगेगा तो एकुरियम के कांच में साइबाल जर्माना सुरू हो जाएगा जो आपके एकुरियम का सुन्दरता को नश्ट कर देगा तो अब बलूँगा एकोरियम आप किस हाइट पे रखेंगे तो एकोरियम सुन्दर दिखेगा तो पहले आपको एक चेयर नहीं तो एक सोफा में बैठना है और आपके आख का जो लेबल है उस लेबल पर एकोरियम को रखना है मैं फिर से एक बार समझाता हूँ आपको मदलब आप चेयर पर जब बैठेंगे तो आपका आख जिस लेबल पर होगा उस लेबल से आपको एकोरियम रखना है तो एकोरियम अच्छा दिखेगा आप उस लेबल पर एकुडियम को रखना एकुडियम लेने के लिए आपको कुछ-कुछ पॉइंट दिमांग में रखना पड़ेगा तो मैं आप 6 पॉइंट बताऊंगा तो पहला पॉइंट है एकुरियम को बिठाने के लिए आपको एक टेबिल की जरुरत पड़ेगी ओ टेबिल लकडी का हो या कॉंक्रिट का उससे कोई मतलब नहीं लेकिन मजबूत होना चाहिए नहीं तो पानी देने के बाद तो टेबिल टूट जाएगा तो एकुरियम भी टूट सकता है अब बताओंगा दूसरा पॉइंट तो दूसरा पॉइंट है आप जब टेबिल पे एकुरियम को बिठाएंगे तो एकुरियम के नीचे एक थर्मो कॉल जरूर दे नहीं तो aquarium का नीचे का कांच तूट सकता है अब बताऊंगा तीसरा point तो तीसरा point है aquarium आप जहां पे रख रहे हैं उसी के पास में ही बिजली का correction होना चाहिए नहीं तो आपका air pump, light, filter नहीं चलेगा अब बताऊंगा fourth topic तो fourth topic है aquarium में आप जब पानी डालेंगे तो पानी धीरे धीरे करके डालें और पानी डालने के बाद आपको देखना है पानी का label ठीक है या नहीं अब बताऊंगा 5 number topic तो 5 number topic है आप जहां पे aquarium को रखे हुए है वहाँ पर ठंडी के मौसम में ठंडा हवा नहीं आना चाहिए इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है अब बताऊंगा last topic तो last topic है aquarium आप जहां पे रखे हैं वहाँ पर जदा हल चल नहीं होना चाहिए मतलब जदा आवाज नहीं आना चाहिए नहीं तो आपके फिस को अच्छा नहीं लगेगा और वह पत्थर में बैठी हुई रहेगी तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई बाई